क्या आप बता सकते हैं पृथ्वी का कितने प्रतिशत भाग पानी से घिरा हुआ है? क्या ये सब पानी हम पीने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं? पृथ्वी का इकहत्तर प्रतिशत भाग पानी से घिरा हुआ है, जिसमें से छियानवे दशमलव पाँच प्रतिशत पानी महासागरों में है। ये पानी खारा तथा क्षारयुक्त है, इसलिए पीने के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। बचा हुआ तीन दशमलव पाँच प्रतिशत पानी नदियों में, तालाबों में या फिर बर्फीले प्रदेशों में हिम नदियों के रूप में पाया जाता है, या फिर पानी हमें कुएं के पानी के रूप में या मिट्टी तथा चट्टान में दिखाई पड़ता है। इतना ही नहीं, हवा में भी बाष्प के रूप में हमें पानी मिलता है। वनस्पति और प्राणियों के शरीर में भी हमें पानी मिलता है। हमारे लिए ये जानना ज़रूरी है कि पानी पीने के स्वरूप में बहुत कम मात्रा में प्राप्त होता है। इस कारण पानी का उपयोग हमें सावधानी से करना होगा। क्या आपको मालूम है मानवीय शरीर में कितना पानी होता है? उम्र में बड़े लोगों के शरीर में 60 प्रतिशत पानी होता है। जन्म के समय मानवीय शरीर में 78 प्रतिशत पानी होता है। प्रौढ़ पुरुष के शरीर में 60 प्रतिशत और प्रौढ़ स्त्री के शरीर में 55 प्रतिशत पानी होता है। हमारे जीवन में पानी का बहुत महत्व है। क्या आप बता सकते हैं क्यों? पानी हम मानवों के लिए आवश्यक घटक ही है और सजीवों के लिए तो अत्यंत आवश्यक है। पानी हमारी कोशिकाओं को हाइड्रेट अर्थात जलीकृत करता है और शरीर के टॉक्सिन्स अर्थात विषैले पदार्थों को बाहर निकालता है। विविध जैविक क्रियाओं के लिए पानी उपयुक्त होता है, जैसे हमारे शरीर में घटने वाली पचन, उत्सर्जन आदि क्रियाएं। पानी के बिना हम जी नहीं सकते। पानी यह अत्यंत महत्वपूर्ण संसाधन है। चलिए अब इसके गुणधर्म देखते हैं। इन चित्रों को पहचानिए। बर्फ ठोस अवस्था में, पानी द्रव अवस्था में, पानी की भाप या बाष्प वायु अवस्था में। ठोस, द्रव और वायु पानी इन तीनों भी अवस्थाओं में प्राप्त होता है। बर्फ किसी भी अवस्था से किसी अन्य अवस्था में बदल सकती है। विशिष्ट परिस्थितियों में बर्फ पानी में अथवा बाष्प में रूपांतरित हो सकती है। सामान्य परिस्थितियों में पानी किस अवस्था में दिखाई पड़ता है? सामान्य परिस्थितियों में पानी द्रव रूप अवस्था में दिखाई पड़ता है। जब आप जमीन पर पानी डालते हैं तब क्या होता है? क्या आप एक प्याली से दूसरी प्याली में अथवा गिलास में पानी भर सकते हैं? इसके आधार पर आप पानी की किस विशेषता के बारे में सोच सकते हैं?
ये किसी ठोस पदार्थ जैसे चावल या फिर सूजी को बर्तन में डालने से किस प्रकार भिन्न है? पानी बह सकता है। पानी यह द्रव रूप पदार्थ है। 200 मिलीलीटर से अधिक क्षमता वाली या विभिन्न विभिन्न आकारों की बोतलें आप ले सकते हैं। एक के बाद एक करते हुए उन बोतलों में पानी भर दीजिए। अब निरीक्षण कीजिए, क्या उसका कोई विशिष्ट आकार है? पानी को उसका स्वयं का कोई आकार नहीं होता। हम जिस बर्तन में पानी भरते हैं, वह उसी आकार का बन जाता है। एक प्याली या गिलास लीजिए। सूती कपड़ा या फिर मलमल के कपड़े का एक छोटा सा टुकड़ा लीजिए। दूसरे बर्तन में पानी भर लीजिए। अब मलमल के कपड़े का टुकड़ा प्याली या गिलास पर रखिए। बर्तन में जो पानी है, वह उस गिलास में डालिए जिस पर मलमल का कपड़ा लगा हुआ है और निरीक्षण कीजिए। आप ये प्रयोग दोबारा कर सकते हैं। दूसरी बार ये कृति करते समय प्याली पर फिल्टर कागज़ अर्थात छन्नी वाला कागज़ रखिए। क्या पानी मलमल के कपड़े और फिल्टर कागज़ से होकर गुजर पाया? निरीक्षण कीजिए। हाँ, पानी इन दोनों में से गुजरते हुए प्याली में जमा हो गया है। इस कृति के आधार पर हमने जाना कि पानी छेद या फिर दरार से होकर गुजर सकता है। क्या आप बता सकते हैं कि रोजमर्रा के जीवन में हमने पानी की इस विशेषता को कहाँ देखा होगा? हाँ, बरसात में दीवारों में दरारें हो तो वहां से पानी टपकता है। क्या आप बता सकते हैं कि हम घर में मिट्टी के घड़े के नीचे बर्तन क्यों रखते हैं? मिट्टी के घड़े में छोटे छेद होते हैं और इन्हीं छेदों से पानी का रिसाव होता है। पानी इकट्ठा करने के लिए घड़े के नीचे बर्तन रखा जाता है। क्या आपको मालूम है कि ऊंची इमारतों में पानी किस प्रकार पहुंचाया जाता है? नगर पालिकाओं से मिलने वाला पानी नीचे वाली बड़ी टंकियों में इकट्ठा किया जाता है। इसके बाद पंप की मदद से ऊपर की टंकी में छोड़ा जाता है। ये टंकी इमारत में सभी मंजिलों के ऊपर होती है और इसके बाद ये पानी सारी मंजिलों तक पहुंचाया जाता है। दिखाए गए उपकरण के समान एक उपकरण लीजिए। उसमें जो ए है उसमें पानी भरिए। उसके बाद नल शुरू कीजिए। क्या पानी ए से बी तक आता है? हाँ, पानी ए से बी तक आ रहा है। अभी बी भरिए और यही प्रक्रिया फिर से कीजिए। क्या पानी ए तक आ रहा है? नहीं, पानी ए तक नहीं आ रहा है। क्या आप इसका कारण बता सकते हैं? पानी हमेशा उच्च स्तर से निम्न स्तर की ओर बहता है। अब हम एक कृति करेंगे। इसके लिए हमें बोतलों की आवश्यकता होगी। यदि दूसरे आकार वाली कोई अन्य बोतल मिल जाए तो हम वह भी ले सकते हैं। बोतलों के तले काट लीजिए और उनके ढक्कन भी निकाल लीजिए।
इसके बाद इन बोतलों को एक दूसरे से योग्य छेदों पर गोंद की सहायता से गर्म करें या फिर जोड़ लें। अब खड़ी बोतल में पानी डालिए। आपका निरीक्षण लिखिए। अन्य बोतलों में समान मात्रा में पानी ना हो, फिर भी पानी का स्तर समान हो जाएगा। इससे पानी की किस विशेषता का पता चलता है? पानी की विशेषता होती है कि वह हमेशा अपना स्तर समान रखने की कोशिश करता है। एक बाल्टी लीजिए, उसे आधी ही पानी से भरिए। अब इस बाल्टी में एक के बाद एक वस्तु डालिए, जैसे पत्थर, बोतलों के ढक्कन, पेंसिल, रबर इत्यादि। कुछ वस्तुएँ पानी पर तैरती हैं और कुछ डूबती हैं। इसका कारण उनका गुणधर्म होता है, जिसे घनत्व कहते हैं, अर्थात वस्तु का भारीपन। घनत्व अर्थात द्रव्यमान बटा आयतन एक सेंटीमीटर प्रति ग्राम, ये घनत्व की इकाई होती है। जिस पदार्थ का घनत्व पानी से ज़्यादा होता है, पानी में डूबते हैं। जिस पदार्थ का घनत्व पानी से कम होता है, वे पानी पर तैरते हैं। बर्फ पानी पर तैरती है क्योंकि पानी का घनत्व एक ग्राम घन सेंटीमीटर है और बर्फ का घनत्व शून्य दशमलव नौ ग्राम घन सेंटीमीटर है। बर्फ का घनत्व पानी से कम होने के कारण बर्फ पानी पर तैरती है। जब कोई नदी या तालाब ठंड में पूरा जम जाता है, क्या आपने कभी सोचा है कि तब वहाँ रहने वाले जलचर किस प्रकार जीवित रहते होंगे? क्या आपने कभी पेंगुइन को बर्फ की सतह तोड़कर मछली खाते हुए देखा है?